Welcome to my channel. दोस्तों, आज आपके लिए एक ऐसे हेयर मास्क का वीडियो लेकर आई हूँ जो कि आपके ड्राई बालों को, जो आपके फ्रीजी बालों को बिल्कुल ही सॉफ्ट बना देगा। साथ ही साथ जो आपके बाल हैं उनमें बहुत ही अच्छी चमक आएगी। बालों के झड़ने से परेशान हैं तो बालों के झड़ने को बंद करेगा और साथ ही साथ बालों में नेचुरल तरीके से कालापन लाएगा। बालों के लिए आप लोग जितने अच्छे बालों को न्यूट्रिएंट्स देंगे, आपके बाल उतने ही ज़्यादा हेल्दी रहेंगे और बालों की लंबाई बढ़ना स्टार्ट होगी। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, इस हर्बल हेयर मास्क को बनाने के लिए आपको किन चीज़ों की ज़रूरत है। केला, यहाँ पर आपको लेना है एकदम पका हुआ केला। दोस्तों, ये जो मैं आपके साथ हेयर पैक का वीडियो शेयर कर रही हूँ, किसी तरह का कोई केमिकल नहीं है, बिल्कुल ही हर्बल है ये। और साथ ही साथ ये जो हेयर मास्क है दोस्तों, ये आपके रूखे सूखे बेजान बालों में भी जान डाल देगा, आपके स्कैल्प को हाइड्रेट करेगा और डेंड्रफ, इची स्कैल्प की समस्या को भी दूर करेगा। बनाना लिया है दोस्तों, केला क्या करता है, केले में सिलिका जो होता है ना दोस्तों, ये हमारे बालों की जड़ों को, हेयर फॉलिकल को स्ट्रांग बनाता है और इससे हमारे बालों का टूटना रुकता है, गिरना रुकता है, बालों का झड़ना रुकता है और बाल हमारे थिक होते हैं। केले में एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी होती है जो कि ड्राई बालों को कंडीशन करता है, डेंड्रफ को हटाता है, नेचुरली कंडीशन का काम करता है बनाना हेयर मास्क। बालों को बिल्कुल ही नरम, मुलायम, सॉफ्ट बनाने का काम करता है। जिनके बाल बहुत ज़्यादा रूखे सूखे बेजान से हैं, फ्रीजी हेयर हैं, उनके लिए तो बहुत अच्छा होता है केले का हेयर पैक। अगर हमारे स्कैल्प में किसी भी तरह का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या किसी भी तरह का फंगल इन्फेक्शन है तो उसे भी दूर करता है banana hair mask. Hair growth अच्छी होती है और यदि बाल किसी केमिकल ट्रीटमेंट के कारण बहुत ज़्यादा कलर करने, शैम्पू करने के कारण यदि बहुत ज़्यादा डैमेज हो गए हैं तो उन बालों को वापस रिपेयर का काम करता है केला बनाना। और जब बालों का हेयर फॉलिकल को अच्छा नरिशमेंट मिलेगा दोस्तों तो बाल लंबे होना शुरू होंगे, बालों में बढ़िया अच्छा ग्लॉसी लुक आता है, बालों की रफनेस दूर होती है और साथ ही साथ दोस्तों बालों में बहुत अच्छी शाइन आती है। तो एक केला डाला है, यदि बाल बहुत ज़्यादा लंबे हैं दोस्तों तो आप यहाँ पर दो केले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो बनाना होता है दोस्तों हमारे बालों के लिए, बालों की इलास्टिसिटी को बढ़ाता है, नहीं तो कई बार हमारे बाल थोड़े से लंबे होते हैं और टूटना, टूटने लग जाते हैं तो उसे बढ़ाता है। यहाँ पर दोस्तों मैं इस्तेमाल करूंगी थोड़ी सी नीम की पत्तियों का, क्योंकि अभी थोड़ा बारिश का मौसम है, स्कैल्प में इस समय बहुत ज़्यादा खुजली होती है, डेंड्रफ की समस्या बढ़ जाती है और किसी किसी को जूं और लीक की समस्या भी बढ़ जाती है रैनी सीजन में। पाँच से छह नीम की, कड़वे नीम की इन पत्तियों को डालना है। कोशिश करें नीम का पाउडर ना डालें। ताज़ी ताज़ी नीम की पत्तियाँ लें तो ज़्यादा अच्छा है। ताज़ी पत्तियों में पोषक तत्व अच्छे ज़्यादा होते हैं। तो मैंने यहाँ ग्राइंडिंग जार में एक केला, पाँच से छह नीम की पत्तियों को डाल दिया है और साथ में अब इसमें तीसरी और आखिरी चीज़ जो हम इसमें ऐड करेंगे इस हेयर मास्क में दही। दोस्तों कोशिश करें फ्रीज का ठंडा दही ना लें आप, या ठंडा फ्रीज का ठंडा हो तो आप बाहर पहले से निकाल लें, दो घंटे पहले रूम टेम्परेचर पर ले आएँ। और दही विटामिन सी से भरपूर होता है, जितना अच्छा खट्टा दही होगा उतना ज़्यादा फायदेमंद होगा, क्योंकि खट्टे दही में विटामिन सी मल्टीप्लाई हो जाता है और आपको इसका भरपूर फायदा मिलेगा। दही में होता है विटामिन डी, लैक्टिक एसिड, जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो इतने सारे विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं दही में दोस्तों, तो बालों को बहुत अच्छी तरह से नरिश करता है, बालों को, हमारे स्कैल्प को हाइड्रेट करता है और यदि हमारे सिर में खुजली की परेशानी है तो उसे भी दूर करता है। बालों की सारी डेफिशिएंसी को दूर करेगा ये हेयर मास्क। सप्ताह में एक बार आप इसे जरूर लगाएँ, बालों की ग्रोथ फास्ट होगी, बालों की लंबाई तेजी से बढ़ेगी। तो ये बेस्ट हेयर मास्क है दोस्तों, आप कह सकते हैं आपके बालों के लिए। मैंने इसमें सभी हेल्दी चीज़ों को ऐड किया है, आप एक बार इसे ज़रूर लगाएँ सप्ताह में एक बार, और जब हेयर वॉश करेंगे ना तब आपको इसका रिजल्ट दिखेगा। दोस्तों इसे लगाने के बाद आपको कोशिश करना है कि आप सेम डे शैम्पू ना करें, इसे कम से कम आप 30 से 45 मिनट जरूर रखें लगाकर। उसके बाद जब भी आप लोग हेयर वॉश करें ना दोस्तों, तो प्लेन वाटर से करें, नेक्स्ट डे शैम्पू करेंगे तो आपको इसका ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बेजान व रूखे बालों में जान आ जाएगी इस हेयर मास्क से। डेंड्रफ से प्रिवेंट करेगा और साथ ही साथ आपके जो बाल हैं वो अच्छे होंगे, क्योंकि जो दही डाला है, दही क्या होता है दोस्तों, रिच सोर्स ऑफ प्रोटीन होता है, जो कि बालों की क्वालिटी को इम्प्रूव करेगा, बालों में शाइन लेकर आता है दही दोस्तों। बेस्ट मॉइस्चराइजर है कर्ड। तो इस तरह से आपको अपने बालों पर लगाना है, अपने स्कैल्प पर लगाना है दोस्तों, और लगाकर 45 मिनट तक रखें। किसी भी हेयर मास्क को लगाने के बाद उसे ड्राई नहीं किया जाता, सूखा नहीं किया जाता है। आप अपने बालों को किसी शॉवर कैप या वेजिटेबल पॉलीथीन से कवर जरूर कर लें ताकि आपके बाल हैं सूखने ना पाए। यदि हेयर मास्क लगाने के बाद हमारे बाल, हमारा स्कैल्प एकदम सूख जाता है, ड्राई हो जाता है, तो भी फिर हमारे बाल टूटने लगते हैं, इसलिए इस बात का ध्यान रखें। कोई भी आप पॉलीथीन या ये पहन ले, थोड़ा-थोड़ा लेते जाना है, बालों पर इस तरह से पार्टीशन करते जाना है और आपको इसे लगाते जाना है बालों पर। ये देखिए मेरी बेटी आपको इसे लगाकर दिखा रही है अपने बालों पर और बहुत अच्छा आपको इसका रिजल्ट मिलेगा दोस्तों। जो केला हमने डाला ना, केले में क्या होता है, पोटेशियम विटामिन होते हैं, विटामिन ए विटामिन बी होता है। केले में नेचुरल ऑयल्स होते हैं जो हमारे स्कैल्प को मॉइस्चराइज करते हैं। सन डैमेज के कारण भी यदि आपके बाल खराब हो गए हैं तो उन बालों को भी रिपेयर करता है। फ्रीजी बालों के लिए बेस्ट है। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है बनाना, जिस तरह से हमारे स्किन के लिए अच्छा होता है, स्किन के डार्क स्पॉट को दूर करता है, उसी तरह से केला हमारे बालों के लिए बहुत ही बढ़िया होता है। बहुत बढ़िया हेयर मास्क है, आप इसे जरूर ट्राई करें। आप देखेंगे दोस्तों कि आपके, आपको वाकई में इसे लगाने के बाद खुद को बहुत अच्छा लगेगा कि अरे वाह, आज हमारे बाल कितने अच्छे दिख रहे हैं। तो पूरे बालों की लंबाई पर भी आपको लगाना है स्कैल्प में लगाने के बाद। और बाल बहुत ज़्यादा लंबे तो थोड़ा ज़्यादा इस हेयर मास्क को बनाएं ताकि पूरे बालों में आ जाए। तो जितनी अच्छी केयर करेंगे बाल उतने अच्छे रहेंगे और बालों की केयर हमें ज़रूर करना चाहिए। बाल हमारी खूबसूरती में चार चांद लगाते हैं। यदि हमारे बाल खराब होते हैं ना दोस्तों, तो हमें भी कॉन्फिडेंस नहीं रहता है और हमारी खूबसूरती भी कम होने लगती है। इसलिए बालों का ध्यान जरूर रखें। मैंने वैसे बालों के बहुत से वीडियो शेयर किए हैं दोस्तों, जिसे आप लोगों ने बहुत पसंद किया है, आपको रिजल्ट भी मिला है। और जो होममेड रेमेडी होती है दोस्तों, ये 100% वर्क करती हैं। हो सकता है वर्क करने में थोड़ा सा टाइम लग जाए, परंतु ये सेफ होती हैं। होममेड रेमेडी में कोई भी केमिकल नहीं होता है, इनका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। आप खुद समझ सकते हैं इसमें जो मैंने चीज़ें डाली हैं सभी हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। इसलिए आप मेरे कहने से इस हेयर मास्क को आप अपने बालों पर ज़रूर लगाएं। बेस्ट रिजल्ट के लिए आप इसे वीक में एक बार तो ज़रूर लगाएं। 45 मिनट्स के बाद आप हेयर वॉश कर सकते हैं, शैम्पू नेक्स्ट डे करें।